Welcome to Shorthand Made Easy. I am Jitendra. आज हम chapter 14 N and F hook के बारे में पढ़ेंगे और सीखेंगे। जैसा कि हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था हुक के बारे में, आर, आर और एल के हुक के बारे में, उसमें हमने पढ़ा सबसे पहले हम स्ट्रोक पढ़ते हैं, फिर नंबर 2 पे हुक पढ़ा जाता है। आर का राइट साइड को लगा दें तो एल का, जैसे टी फिर आर, इसी तरीके से टी और एल। इसी तरीके से इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे अगर कोई भी डाउनवर्ड स्ट्रोक के एंड में लेफ्ट साइड को हुक लगा दिया जाए तो एन की साउंड देता है, और अगर राइट साइड को हुक लगा दें एफ या वी की साउंड देगा। अब सबसे पहले हम स्ट्रोक पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हुक पढ़ा जाता है। उसी तरीके से अगर वॉवल की साउंड अगर आ जाए तो सबसे पहले हम लोग कोई जिस स्ट्रोक में हुक लगा है उस स्ट्रोक को पढ़ेंगे, फिर नंबर 2 पे वॉवल पढ़ा जाता है एंड नंबर 3 पे हुक को पढ़ा जाता है। अब डाउनवर्ड जितने भी स्ट्रोक्स हैं उनके लेफ्ट साइड अगर हुक लगा दें, स्मॉल हुक, तो एन की साउंड देगा। फॉर एग्जांपल जैसे P N, T N, C H N, R N, K, horizontal में नीचे की तरफ को लगेगा आर एन। कर्व स्ट्रोक्स में इनसाइड यानी कि जितने भी कर्व स्ट्रोक्स होते हैं उसका अंदर की तरफ को अगर स्मॉल हुक लगे एन की साउंड देगा। F N and T H N, S H N, M N, N N. अगर कोई भी हुक राइट साइड को लगा दिया जाए जैसे पी एफ और वी की साउंड देगा। कोई भी डाउनवर्ड स्ट्रोक में अगर राइट साइड हुक लगे तो एफ की या वी की साउंड देगा, जैसे टी एफ या वी, वो आपको सेंस लगानी है। सी एच एफ और we, are में लेफ्ट साइड आर एफ और वी, के एफ और we. Curve strokes में एफ और वी का कोई भी हुक नहीं लगेगा, एफ और वी हमेशा कंप्लीट होंगे कर्व स्ट्रोक के साथ। अब सबसे पहले जैसे नंबर 1 स्ट्रोक पढ़ते हैं, फिर नंबर 2 पे जो भी वॉवल लगा है उसको पढ़ा जाएगा और नंबर 3 पे हुक को पढ़ा जाएगा। अब उसी तरीके से हम एग्जाम्पल करते हैं, जैसे एग्जाम्पल है पेन, पी लिखा, एन का हुक लगा दिया, पेन। इसी तरीके से राइट साइड को अगर हुक लगा दें तो एफ या वी की साउंड देगा, वो आपको देखना पड़ेगा क्या आ रहा है, पफ होता है कि पव होता है, तो हमें आइडिया लग जाता है this is a puff. T में लेफ्ट साइड हुक लगा दिया, टोन। राइट साइड को अगर इसी तरीके से हम लगाते हैं तो एफ या वी की सेंस लगानी है तो हमें आइडिया लग जाता है टफ होता है, टब नहीं होता, टफ। चेन, अब राइट साइड को हुक लगा दिया तो चीफ होता है कि चीव, एफ और वी का आइडिया लग जाता है। सेम रेन, अपवर्ड स्ट्रोक में नीचे की तरफ हुक लगाएंगे, एन का रेन। अब इसी तरीके से ऊपर की तरफ हुक लगा दिया हमने तो एफ या वी यानी आपको सेंस लगानी है, राफ होता है कि रब होता है, तो आइडिया लग गया राफ। कीन, इस तरीके से के में ऊपर को हुक लगा दिया तो केफ की केव, तो आइडिया लग गया केव, केव कोई वर्ड नहीं होता, केव। सेम कर्व स्ट्रोक्स में अंदर की तरफ छोटा हुक लगाएंगे, एन की साउंड देगा फाइन। एफ और we curve strokes में कंप्लीट होते हैं फाइव। लाइन, एन का हुक लग गया, लाइव करना है तो एफ और we complete होता है तो इसमें वी पूरा लिखा जा रहा है। नाइन ऐसे लिखा, knife, F V complete. Moon, इस तरीके से मूव, we complete. Same इसी तरीके से आ गया if any vowel comes after the N और F hook then the hook will be written completely. यानी कि जब भी हमारे पास कोई अगर हुक आता है, जैसे पेन, पेनी, एन, एफ और वी के बाद अगर वॉवल आ जाए तो आउटलाइन कंप्लीट लिखी जाती है या हुक को पूरा लिखा जाता है। पेनी, एन पूरा लिखा जाएगा क्योंकि हुक में कोई वॉवल लग नहीं पाता। पफ, एफ का हुक कैसे लगा दिया, पफी, तो इस तरीके से फन हमने ऐसे करा, फनी, एन पूरा, मैन, मैनी, तो एन कंप्लीट। हुक के बाद वावल आए तो एन का हुक हो, एफ का हो या वी का, तो उसको कंप्लीट लिखा जाता है। सेम इसी तरीके से एफ और we hook use मिडली, अगर कोई भी एफ वी एन का हुक अगर बीच में आता है तो उसको कैसे यूज करेंगे, जैसे प्लेंटी, N T plenty. Defence, F का hook N S defence. Agent, agent. Divide, divide. Painful, pain का एन का hook F painful. Refer, इस तरीके से। सडननेस, सडन, अब सडन ऐसे एन का Hook और इसी तरीके से N S, suddenness. Graphic, F का Hook ऊपर के साथ में। पनिश, एन एस। तो यानी कि बीच में अगर Hook आ जाए तो इस तरीके से बीच में लग सकते हैं। Same if two hooks come to the same side and after that downward stroke comes, then middle N will be completed. कहने का मतलब अगर सेम साइड दो Hook अगर आते हैं और डाउनवर्ड स्ट्रोक उसके बाद आता है तो Hook बीच में नहीं लगता, तो एन को एन का Hook पूरा लिखा जाएगा। जैसे ब्रांडी, ब्रांडी ऐसे पूरा लिखेंगे। ये रूल बन गया है कि सेम साइड दो Hook आए और उसके बाद डाउनवर्ड स्ट्रोक आए तो मिडल एन पूरा लिखा जाता है। Next, if there is problem in middle for N and F और V hook, then the middle hook is written completely. कहने का मतलब कई बार Hook नहीं बन पाता, बीच में लिखते हुए प्रॉब्लम आ जाती है, आउटलाइन नहीं बन पाती अगली, तो फिर हमें एन, एफ और वी के Hook को कंप्लीट लिखना पड़ता है। जैसे एग्जांपल सडन, अगर हम ऐसे लगा दें सडनली, अब एल ऐसे उल्टा तो लिखा नहीं जाएगा, तो फिर ये गलत, तो इसलिए एन हमारे को पूरा लिखना पड़ेगा। सडनली। पेनलेस, पेन ऐसे लिखा, एल एस ऐसे नहीं बना, तो पेन लेस पूरा लिखना पड़ेगा। ग्रेविटी, ग्रेवी, वी ऊपर होता है, अब टी ऐसे तो लिखेंगे नहीं ना, ऊपर से नीचे आएगा, तो ये गलत, तो ग्रेविटी, तो वी कंप्लीट। एजेंसी, एजेंसी ऐसे करके नहीं बन पाता, तो एजेंसी पूरा लिखेंगे। सेम इसी तरीके से एन आर, एन में आर का Hook ऐसे, ये वाला N R use like this with downward stroke and horizontal stroke. ये वाला जो एन आर है डाउनवर्ड और हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक के साथ इस टाइप से यूज करेंगे। फॉर एग्जाम्पल ओपनर इस तरीके से, जॉयनर, जॉयनर, कीनर, कीनर। अब जितने भी अपवर्ड स्ट्रेट स्ट्रोक्स हैं उसके साथ एन आर आए तो एन ऐसे अपवर्ड स्ट्रोक के साथ एन ऐसे लगता है और आर ऐसे लिखेंगे, एन आर। जैसे एग्जांपल रनर, ठीक है, कहीं आप सोचो कि अपवर्ड के साथ भी एन आर ऐसे, नहीं, अपवर्ड स्ट्रेट स्ट्रोक के बाद कभी भी एन आर आए तो एन का हुक लगाएंगे और R downward. Winner, winner, योनर, योनर। अब इस चैप्टर में बताया गया कि S H N, S H N ऐसे होता है, ठीक है, ये किसी भी स्ट्रोक के साथ है तो एस एच एन ऐसे लग जाता है। अगर एन स्ट्रोक के बाद कभी भी एस एच एन आए एन के बाद तो एस एच एन को ऊपर की तरफ इस तरीके से लिख देते हैं, जैसे एक्स टी नुएशन, एन के साथ इस तरीके से ऊपर को चला जाता है। बाकी जितने भी स्ट्रोक हैं उसमें सिचुएशन तो इस तरीके से ही लिखा जाएगा, सिर्फ एन स्ट्रोक के साथ एस एच एन ऊपर को चला जाता है। अब हमारे पास फ्रेजोग्राफी, फ्रेजोग्राफी क्या होते हैं? मुहावरे, ठीक है, जैसे हमने लास्ट फ्रेजेस वाले चैप्टर में पढ़ा था कि हमारे को फर्स्ट और सेकंड का आइडिया लग जाता है, थर्ड फोर्थ का सेंस लगानी पड़ती थी। तो इसमें एन, एफ और वी का हुक लगा के हमारे को उसका सेंस लगानी पड़ेगी, कहाँ पर been, then, on, have, off, on, ये चीज़ें आ रही हैं। तो जब हम इसको याद करेंगे तो आइडिया लग जाएगा। जैसे I have के बाद एन का हुक लगा दिया तो हमारे को आइडिया लग गया कि I have been होता है। बेटर के बाद एन का हुक इंडिकेट करेगा आपकी ये एन वाली कौन सी साउंड है, तो बेटर के बाद क्या आता है हमेशा then. There, there के बाद एन का हुक लगा दिया, there on. इसी तरीके से विच, विच हैव, एफ या वी का हुक लगा के हमें आइडिया लग गया विच हैव। I had के बाद एन का हुक लगा दिया तो I had के बाद क्या आता है बिन। कैरिड, कैरिड के बाद एन का हुक लगा दिया, carried on. Our on. Out के बाद एफ या वी का हुक लगा दिया तो आउट ऑफ। तो ये हमारे को याद करने पड़ेंगे। इसके बाद आपने क्या करना है, सबसे पहले एग्जाम्पल्स और उसके बाद एक्सरसाइज 51 एंड 52 इन एक्सरसाइज करने के बाद आपके पास ग्रामेलॉग्स होते हैं, ग्रामेलॉग्स को याद करना है। अब जैसे बी इन करना है तो बी इज ए डार्क और एन का हुक लगा देंगे on the line. General, general में जे यूज हो रहा है, एन का हुक लगा दिया on the line general. Within, within में टी एच यूज हो रहा है, टी एच यानी कि द की साउंड, तो this is a dark, N की हुक लगा दी है और कट द लाइन यानी within. Southern on the line, T H is a dark, तो इस तरीके से इसको डार्क करेंगे। नॉर्दर्न में एन आर और एन की हुक लगाएंगे, northern is a light, N की साउंड देता है तो N is a light. Behalf में बी यूज हो रहा है और एफ बिहाफ, एफ की हुक लगा दी तो this is a dark above the line. Advantage, advantage में डी यूज होता है और एडवांटेज वी की hook above the line. Difficult, difficult में भी डी यूज हो रहा है, कट द लाइन और एफ डिफिकल्ट, एफ का हुक लगा दिया। तो ये ग्रामेलॉग्स अच्छी तरीके से याद करिए और ग्रामेलॉग्स याद हो जाएं तो उसके बाद एक्सरसाइज 53 एंड 54 प्रैक्टिस। इसके बाद next video chapter 15 circles and loops to final hooks उसके बारे में करेंगे। तब तक के लिए नमस्ते।